अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस नज़दीक आ गया। बड़ा उत्साह है देश में, देश से बाहर। केवल अब भारतीयों की बात नहीं है, अब दुनिया की बात है। निश्चित रूप से हमने ये गौरव पाया है कि योग विद्या भारत की देन है दुनिया को, लेकिन इस विद्या की खासियत ये है कि जिसने अपनाया उसने ही अपना जीवन बनाया। हमारे देश में भी अनेक भाई ऐसे हैं, अनेक बहनें ऐसी हैं जिन्होंने योगाभ्यास का जो अमृत है उसको चख करके नहीं देखा था, लेकिन जिस समय ये अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का सिलसिला शुरू हुआ, दुनिया की नज़रें भारत की तरफ उम्मीदों के साथ उठ गई, तो फिर भारत में भी ऐसा हुआ कि जैसे कुएं में ही भांग पड़ गई हो। हम लोग बड़े उत्साह से तैयारियां कर रहे हैं और इस विषमता में भी ख़ास तौर से, जबकि कोरोना संक्रमण ने एक बहुत भयावह स्थिति पैदा की हुई है, तो भी हम ये जानते हैं कि योग वो विद्या है जो आपदा को अवसर में बदलने की सामर्थ्य रखता है। कोई ना कोई रास्ता हम निकाल लेते हैं। योग दिवस की तैयारियां इसी तरफ संकेत कर रही हैं कि अगर विषमताएं अपना काम करती हैं तो हमारी जो जिजीविषा है तो वो जिजीविषा भी अपना काम करेगी और हम इस आपदा पर भी पार पाएंगे। Hundred days to International Day of Yoga, seventy five days to International Day of Yoga, fifty days to International Day of Yoga, ऐसे करते करते यानी एक अवेयरनेस कैंपेन हमारे AYUSH मंत्रालय ने, भारत सरकार ने, विभिन्न योग संगठनों ने, विभिन्न संस्थाओं ने, क्योंकि ये केवल अब AYUSH मंत्रालय का, शिक्षा मंत्रालय का और सरकार का कार्यक्रम नहीं, उनका काम तो था कि उन्होंने इनिशिएटिव ले लिया और उसके बाद हमें सौंप दिया। हम लोग अपने लक्ष्य लेकर के चल रहे हैं कि इतने दिन बाद और इतने दिन की अवधि में हम ये लक्ष्य प्राप्त पूरा करेंगे। और ऐसे fifty days to International Day of Yoga के बाद में चलते चलते five days to International Day of Yoga, six days, four days to International Day of Yoga, और अब केवल एक दिन बचा है, यानी कल अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस है।
मुझे याद आता है कि ये क्योंकि सातवां अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस है, इससे पहले 2018 में जो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस हुआ था उसमें मैं सूरीनाम में था। ये दक्षिण अमेरिका का एक देश है और इसका उल्लेख यहाँ इसलिए करना चाहता हूँ कि वो संदेश अमर है जो उस योग दिवस के माध्यम से गया। जिस कार्य को हम चाहते हैं कि हर कोई करे तो पहले हमें खुद करके दिखाना चाहिए। कहते हैं ना कि जो एग्जाम्पल है वो सबसे बड़ी टीचिंग होती है। अगर पिताजी सिगरेट पीना छोड़ देते हैं तब वो उन्हें हक मिलता है कि बच्चों को कहें कि आप भी सिगरेट मत पिया करें, ये नुकसान देगी। हमारे जो महापुरुष हैं, इसको कहते हैं ना महाजना ये न गता से पंथा, महापुरुष जिस रास्ते पे चले हैं वही रास्ता है। प्रधानमंत्री जी अपने पद की गरिमा को रखते हुए, जिम्मेदारियों को निभाते हुए, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय इन जिम्मेदारियों को निभाते हुए भी वो सुबह को राजपथ पर आकर के और या जहाँ भी योग हो रहा है वहाँ जा कर के योगाभ्यास करते हैं। और उस साल तो ऐसा हुआ 2018 में कि हमारे महामहिम राष्ट्रपति जी ने एक बहुत बड़ा उदाहरण पेश किया, जिसमें इतिहास में पहली बार ये घटना हुई कि किसी देश के दो राष्ट्रपति एक साथ एक जगह पर योगाभ्यास कर रहे थे। ये मेरा सौभाग्य है कि वो मेरा योग सेशन था। हमारे देश के राष्ट्रपति जी श्री रामनाथ कोविंद जी महामहिम और ऐसे ही महामहिम डाइजी बुटरस से, जो सूरीनाम के दक्षिण अमेरिका का देश है, उसके राष्ट्रपति, इन दोनों ने इकट्ठे योगाभ्यास किया और योग को ये गरिमा प्रदान की कि अपने राष्ट्राध्यक्षों के पद की जो प्रोटोकॉल है, गरिमा है, उसको बनाए रखते हुए उन्होंने योग की महिमा को बढ़ा दिया। दोनों राष्ट्रपति अपना आसन छोड़ करके योग के आसन पर आकर के विराजमान हो गए। उन्होंने सबके साथ योगाभ्यास किया। और बड़ी चीज़ ये थी कि उस अनुभव के बाद राष्ट्रपति जी ने एक संदेश दिया। जब अपने संबोधन में वो बोले तो उन्होंने कहा कि those who practice yoga together becomes friend forever. जो लोग योग एक साथ करते हैं वो हमेशा के लिए मित्र हो जाते हैं। मैत्री भाव जगाने में, विश्वास जगाने में, मिलकर के काम करने में इससे बढ़िया और कोई रास्ता है नहीं। और इसीलिए अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का जो सूत्र श्लोक है, सूत्र मंत्र है, वो भी संगठन सूक्त से लिया गया ऋग्वेद के। संगच्छध्वम संवदध्वम संवो मनांसी जानताम देवा भागम यथा पूर्वे संजानानाम उपासते, कि हम लोग मिलकर के आगे बढ़ें, मिलकर सहयोग से आगे बढ़ें, और ये हमारी महान परंपरा रही है। तो जब इस तरह का माहौल बना तो एक उदाहरण आज दुनिया के सामने आ गया कि भारत मैत्री का संदेश देने वाला भारत है और साथ मिलकर के ही हम अपना और दूसरों का सबका विकास कर सकते हैं। मित्रता का उदाहरण में आप देखें कि भले ही दो वर्गों के लोग हैं, यानी कृष्ण और सुदामा, उनका उदाहरण आज भी दिया जाता है कि वो इसलिए मित्र हैं क्योंकि उन्होंने इकट्ठे गुरु संदीपनी के आश्रम में रह करके शिक्षा प्राप्त करी, साधना की, अध्यात्म विज्ञान को सीखा, यानी योगाभ्यास उन्होंने इकट्ठे किया। क्योंकि हमारे देश में योगाभ्यास तो घुट्टी में शामिल है, जैसे आज हम सब लोग कर रहे हैं। कभी सोचते थे कि कंदराओं में बैठ कर के ऋषि लोग जो हैं वही योग करते हैं, ऐसा नहीं। आज भी अब हम सब लोग योग करते हैं, लेकिन अपनी अपनी कंदराओं में बैठ कर के करते हैं, अपने जो अंतःकरण है उसको शुद्ध करने, क्योंकि योग सिर्फ बाहर दिखने वाला नहीं है, बल्कि हमारे आचरण में लाने वाली विद्या है। तो ये जो संदेश मैंने याद दिलाया कि दो जो लोग योग साथ साथ करते हैं वो हमेशा के लिए मित्र हो जाते हैं, तो वो उस दिन महामहिम राष्ट्रपति जी ने, भारत के प्रथम नागरिक ने सूरीनाम में ही नहीं दिया था, बल्कि सूरीनाम से पूरे विश्व के लिए दिया था। वो हमारे लिए आज भी शाश्वत है। पर्व आएंगे चले जाएंगे, लेकिन हर पर्व कोई एक ऐसा सूत्र वाक्य हमको दे करके चला जाता है। हर साल, हर साल दिवाली आती है, लेकिन कुछ नया योगदान हमारे परिवार में हो जाता है, नई समृद्धि आ जाती है। इस बार भी ऐसा ना हो कि हम मनाते तो रहें कि hundred days to yoga, seventy five days to yoga, fifty days to yoga, five days to yoga, और योग दिवस भी आए और चला जाए, तो मैं समझता हूँ कि अधूरापन रह जाएगा। इसमें हम अपने लिए रेजोल्यूशन लें, नित्य प्रति योग करने का संकल्प लें। इसको हम योग दिवस के रूप में तो जानते हैं, लेकिन सच्ची बात तो यह है कि योग संकल्प दिवस है ये, योग चेतना दिवस है ये, यानी हमारे अंदर यौगिक अवेयरनेस आनी चाहिए। जो यौगिक इथिक्स हैं, सिद्धांत हैं योग के, जीवन मूल्य हैं, उनके प्रति हम संवेदनशील हों और उसमें उनके प्रति हम फिर संकल्प करें। क्यों? क्योंकि हमारा इसमें हित छिपा हुआ है। तो आइए योग में उतरें, योग को अपने जीवन में घटित होने दें, योग साधना में गोता लगाया जाए और फिर योग मय जो जीवन पद्धति है उसमें ऐसा स्नान किया जाए कि हमारा तन भी निर्मल हो, हमारा मन भी निर्मल हो, हमारा चिंतन निर्मल हो और सबसे बड़ी बात ये कि हम लोग एक साथ मिलकर के मित्र भाव से अपने जीवन को जिएं। निश्चित रूप से इस बार हम बड़े बड़े गैदरिंग नहीं कर पा रहे हैं और सरकार का भी ऐसा ही निर्देश है कि be be at home be at with yoga, यानी हम घर पर रहें और योग के साथ रहें। तो घर पर रह कर के योगाभ्यास करेंगे तो अपने परिवार में कोई व्यक्ति ऐसा न बचे जो योगाभ्यास ना करे। योगाभ्यास तन के लिए, योगाभ्यास मन के लिए और योगाभ्यास जीवन के लिए, क्योंकि 2016 में हमने यानी भारत ने दुनिया को अंतर्राष्ट्रीय योग गीत दिया था कि जिन्होंने योग दर्शन को नहीं भी पढ़ा है वो जैसे हमारा राष्ट्रगान है ना, तो ऐसे ही योग गीत है, तो उसमें राष्ट्रगान हमारे राष्ट्र का प्रतिनिधित्व करता है और योग गीत योग का प्रतिनिधित्व करता है। आप यूट्यूब पर जाएं, इंटरनेट पर जाएं और वहाँ पर सिर्फ लिखें अंतर्राष्ट्रीय योग गीत AYUSH मंत्रालय, तो वो निकल आएगा और अब हर कोई जानता है। तो घर में कम से कम यानी हर आयोजन में यानी योग सत्र जब शुरू करें तो पहले केवल तीन मिनट का है वो अंतर्राष्ट्रीय योग गीत चलाइए, ताकि आपका मन योग के साथ जुड़ जाए, आप ये जान जाएं कि मैं क्यों योग कर रहा हूँ और फिर बहुत गहरे मनोयोग से योगाभ्यास करें। और इस सूत्र को हमेशा हम लोग ध्यान रखें। मैंने तो पक्का पकड़ लिया कि those who practice yoga together become friends forever. तो ये जो सूत्र हमारे देश के महामहिम ने दिया वो सबके लिए है। और आप सबको अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की, सातवें अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की बहुत बहुत शुभकामना और इस भाव से शुभकामना कि हम निरंतर योग करके अपने षटचक्रों को शोधन करें और फिर सातवां जो सहस्त्रार है, क्योंकि सातवां साल है ना, तो फिर वो सहस्त्रार तक जो है हम निर्मल अवस्था में पहुँचें और योग को अपने जीवन में घटित होने का अवसर दें। हरिओम।